नमस्ते दोस्तों। दोस्तों बहुत सी रिक्वेस्ट आ रही थी, कमेंट आ रहे थे, ईमेल आ रहे थे कि साहब इसके cheque के विषय में हम लोग कुछ वीडियो बनाएं या कुछ जानकारी दें। तो दोस्तों आज cheque के विषय में हम लोग बात कर लेते हैं। दोस्तों किसी को cheque देना अपराध है क्या? नहीं। क्या cheque का बाउंस हो जाना अपराध है? यस, मैक्सिमम लोग यस बोलेंगे, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। cheque का बाउंस हो जाना अपराध नहीं है। ना तो cheque देना अपराध है, ना cheque का बाउंस हो जाना अपराध है। cheque बाउंस हो जाने के बाद में जब जिसको हमने cheque दिया है वो अपने एडवोकेट से मिलकर के अगर आपको पंद्रह दिन का लीगल नोटिस जो देता है, उस पंद्रह दिन के पीरियड को निकल जाने के बावजूद भी अगर आपने उसके अंदर मेंशन किया हुआ पैसा नहीं दिया तब अपराध है, तब कॉज ऑफ एक्शन अराइज होता है। तो हम लोग किसी को cheque देते समय या cheque लेते समय किन चीज़ों का ध्यान रखें जिससे हमारी उधार दी हुई राशि या किसी भी प्रकार से हमारे को रुपये का अगर हमने कोई लेन देन किया है उसका नुकसान नहीं हो, और साथ में हम लोगों को क्या सावधानी बरतनी चाहिए, आज इसी विषय में आज का ये टॉपिक है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों cheque एक मूल्यवान प्रतिभूति मानी जाती है जिससे पैसों का लेन देन आज हमें हर फील्ड में देखने को मिल रहा है। और उधार दिए गए धन के बदले जब हम उस उधार लेने वाले व्यक्ति का cheque ले लेते हैं तो हम ये मान लेते हैं कि इससे हम अपना जो उधार है उसको वसूल सकेंगे। लेकिन यहीं पर हम लोग कई बार गलती कर बैठते हैं। बहुत से मामलों में देखने में आता है कि cheque हमारे पास होने के बावजूद भी हमारा धन डूब जाता है। ये इसलिए होता है कि हमें cheque लेने का कानूनी तरीका पता नहीं होता। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको वो तरीके बताने जा रहा हूं जो आपके उधार धन को सुरक्षित रखेंगे। आइए जान लेते हैं वो तरीके जिससे आप अपनी अपना जो धनराशि है उस cheque के द्वारा किस तरह से आप वसूल कर सकेंगे। तो इसमें बताए गए जो भी तरीके हैं दोस्तों उन पे ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा कि क्या वो तरीके हैं जिनसे हम अपने पैसों को सुरक्षित रख सकते हैं। दोस्तों जब भी किसी को हम लोग धन या राशि उधार दें तो कोशिश करें और ध्यान रखें कि मैक्सिमम जो पेमेंट है उस उधार राशि लेने वाले व्यक्ति के बैंक में या ऑनलाइन ट्रांसफ़र के माध्यम से उसको उधार दें, और एज वेल एज पॉसिबल उसकी एंट्री भी incometax में करें। हम जिस व्यक्ति को धन उधार दे रहे हैं cheque भी उसी व्यक्ति का ही लें। ऐसा ना हो कि उधार आपने पति को दिया है और cheque पत्नी के अकाउंट का ले लिया, क्योंकि यदि ऐसा किया गया तो हम cheque के मुकदमे में अपनी लीगल डेप्थ को साबित करने में मुश्किल आ जाएगी, और इस मुश्किल से बचने के लिए इस बात का ज़रूर ध्यान रखें।
जब भी आप किसी व्यक्ति से उधार के बदले या किसी transaction के बदले cheque लें तो ये ध्यान रखें कि उस व्यक्ति से cheque पर साइन आप अपने सामने करवाएँ, ताकि भविष्य में वह व्यक्ति मुकर ना सके कि cheque पर साइन उस व्यक्ति के नहीं थे। देखिए, कभी-कभी ये भी होता है कि cheque देने वाला व्यक्ति सामने साइन करने पर भी साइन जानबूझ करके गलत कर देता है। तो इसलिए इस ऐसी स्थिति के अंदर आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि चाहे साइन उसने गलत भी किए हों, लेकिन राइटिंग तो उसी व्यक्ति की है ना जिसने cheque जारी किया है। तो जब कभी भी वह ये आधार ले कि cheque पर साइन उसके नहीं है, तो उसके साइन की handwringexpert से जांच करवाई जाएगी और handwringexpert उसकी जांच के अंदर ये बता देगा कि राइटिंग उसकी होने के आधार के ऊपर साइन भी उसी व्यक्ति के माने जाएंगे और गलत साइन होने पर cheque के भुगतान से वो बच नहीं पाएगा। अब यदि आपने किसी व्यक्ति से कोई cheque साइन करवा लिया है तो कोशिश करें कि पूरे cheque को उसी व्यक्ति से अब उसकी अपने सामने उसी की हैंडराइटिंग में भरवाएं। जैसे कि cheque के अंदर जो डेट होती है, राशि होती है, आपका नाम होता है, ये उसी व्यक्ति का होना चाहिए। कोशिश ये करें। यदि किसी कारणवश पूरा cheque आप उस व्यक्ति से नहीं भी भरवा रहे हैं तो भी आपको ये सावधानी तो ज़रूर बरतनी है कि जब कभी भी cheque आप प्रेजेंट करें और cheque को भरना हो तो उसे कभी भी आप जो प्रेजेंट कर रहे हैं cheque को, उसके cheque को अपने बैंक में कभी भी अपनी राइटिंग में नहीं भरेंगे। उसे किसी ऐसे व्यक्ति से भरवाएंगे जिसका उस केस से कोई लेना देना ही नहीं है, वरना cheque देने वाला ये डिफेंस ले सकता है कि cheque उसकी हैंड राइटिंग में नहीं है, आपकी हैंड राइटिंग में है, आपने cheque का मिसयूज़ किया है। हालांकि समय-समय पर न्यायालय ने कई आदेश इस बारे में दिए हैं कि cheque पर साइन मात्र ही पर्याप्त होते हैं, लेकिन फिर भी आपको कोशिश यही करनी है कि अगर आप अपने अकाउंट में लगा रहे हैं किसी का दिया हुआ cheque तो अपनी हैंड राइटिंग में नहीं भरेंगे, किसी अलग व्यक्ति से भरवाएंगे। इसके अलावा जब कभी भी आप कोई cheque भुगतान के लिए लें तो उसमें आप वो ब्याज की राशि भी जोड़ करके भर लें या किसी से भरवा लें, ताकि आपके मध्य जो तय हुई थी वो ब्याज की राशि को आपका नुकसान नहीं उठाना पड़े। साथ ही cheque लेते समय cheque के पीछे एक साइन cheque देने वाले व्यक्ति से करा लें और शॉर्ट में cheque देने का पर्पस, जैसे कि उधार के बाबत था या माल के बाबत था या transaction बाबत था, जो भी कोई कारण था जिसके लिए उधार लिया गया था, शॉर्ट में अंकित करवा लें, ताकि केस के समय उधार देने का कारण cheque के पीछे की लिखावट से पुख्ता हो जाए और केस मजबूत बने। आप जिस व्यक्ति का cheque किसी भी कारण से ले रहे हैं उसके सपोर्ट में एक व्यक्ति से सौ रुपये के स्टाम्प पर या पाँच सौ रुपये के स्टाम्प पर यह भी लिखवा लें कि फलाना cheque उसने आपको इस दायित्व के अधीन अपनी मर्जी से अपने हाथों से भर कर दिया है, ताकि cheque देने वाला व्यक्ति बाद में मुकर नहीं सके कि उसने आपको cheque स्वयं की इच्छा से अपने दायित्व के अधीन जारी किया है।
क्योंकि देखने में ये आता है कि बहुत से लोग चालाकी करते हैं और दिए गए cheque के लिए missingreport दर्ज करवा देते हैं या चोरी की रिपोर्ट दर्ज करवा देते हैं, जिसका डिफेंस वो खुद के बचाव में केस के समय करते हैं कि उसने तो साहब पहले ही इस cheque को खोने या चोरी होने की रिपोर्ट दर्ज करवा दी थी, इसलिए cheque के लिए वो बाध्य नहीं है। लेकिन यदि आपके पास स्टाम्प पर लिखावट होगी तो वह एक एडिशनल सबूत होगा और उसकी चालाकी नहीं चलेगी, बल्कि उसने ऐसा कृत्य किया तो वह खुद ही अपने जाल के अंदर उलझ जाएगा। दोस्तों ये ज़रूर ध्यान रखें कि कोई भी पुराना cheque किसी व्यक्ति से ना लें। कोशिश करें कि व्यक्ति अपनी cheque बुक में उस cheque की एंट्री जो आपको जारी किया गया है आपको देने के नाम से करे, ताकि उसकी cheque बुक की एंट्री ही उसके खिलाफ सबूत मानी जाएगी। cheque के मुकदमे में के दौरान आप उसकी cheque बुक मंगवा करके उसे अपने पक्ष में सबूत के रूप में इस्तेमाल भी कर सकते हैं। जो भी व्यक्ति आपको cheque जारी कर रहा है उसका कोई भी वैलिड आईडी उसके साइन करवा करके ज़रूर साथ में रखें। साथ ही उस आईडी पर उसकी राइटिंग में cheque नंबर भी लिखवा लें। इससे दो फायदे होंगे। पहला तो ये कि cheque के साथ ही उसने आईडी आपको दी थी, ये साबित हो जाएगा। दूसरा फ़ायदा ये होगा कि यदि वो अपना घर छोड़ जाए तो या उसका पता आपको मालूम ना हो तो ये आईडी आपके काम आएगी, क्योंकि जब आप नोटिस उसे भेजेंगे या उसके खिलाफ केस करेंगे तो ये आईडी उस समय पर आपके कोर्ट के अंदर काम आएगी। generalclauseact की धारा 27 में ये लिखा है कि सही पते पर नोटिस भेजना ही पर्याप्त है। नोटिस उसे मिले या ना मिले, नोटिस की प्रॉपर सर्विस मानी जाएगी। इससे आपका मुकदमा रुकेगा नहीं बल्कि दौड़ेगा साहब। जब कभी भी आप किसी व्यक्ति से cheque लें तो ये जान लें कि उसका अकाउंट चालू भी है या नहीं, ताकि फालतू की परेशानी से बचा जा सके। आप जब भी किसी व्यक्ति से cheque लें तो उस पर बतौर security cheque गलती से भी अंकित नहीं करवाना है। ना ही आप ऐसा करें, बल्कि आपका पैसा ऐसी स्थिति के अंदर अगर आपने ये लिखवा लिया या उसने लिख दिया तो हर हाल के अंदर डूबेगा ही डूबेगा। security बतौर cheque की वसूली आप कानून के माध्यम से भी नहीं करा सकते, ये niact में स्पष्ट प्रावधान है। एक बहुत महत्वपूर्ण बात ये भी है कि अक्सर लोग गलती ये कर देते हैं, और ये ये बात इस वीडियो के अलावा आपको कोई बताएगा भी नहीं कि यदि आपने एक ही व्यक्ति से एक से अधिक cheque भुगतान के लिए लिए हैं तो सभी चेक्स भुगतान की तारीख सेम अंकित ना करवाएँ, बल्कि कम से कम एक महीने का गैप रखें। देखने में यह मामूली सी लगने वाली बात बहुत मायने रखती है, क्योंकि अंडरस्टूड बात यह है कि यदि किसी एक ही तारीख पर व्यक्ति को भुगतान करना है तो वो एक से अधिक cheque क्यों जारी करेगा? वो भुगतान एक ही cheque से कर देगा, क्योंकि cheque में मैक्सिमम कितना भुगतान होगा इसकी कोई लिमिट नहीं होती है। cheque देने वाला व्यक्ति ये डिफेंस ले सकता है कि cheque security के पेटे दिए गए थे, जिसको भर करके आपने उसका मिसयूज़ किया है। यहाँ पर आपको ऐसी स्थिति के अंदर मुश्किल हो सकती है, इसलिए दोस्तों ध्यान रखें। और दोस्तों आप जब भी cheque लें तो cheque को ज़रूर देख लें कि वो cheque उसी व्यक्ति का ही है ना जो व्यक्ति cheque को जारी कर रहा है। यदि कोई cheque आपने security के पेटे लिया है तो आप इस बात पर नज़र रखें कि वो बैंक बंद तो नहीं हुआ है।
किसी अन्य बैंक में मर्ज तो नहीं हुआ है या नहीं होने वाला। ऐसी स्थिति अगर हो तो आप ये होने से पहले ही उस cheque को आप उस अपने बैंक के अंदर प्रेजेंट कर दें। यदि cheque देने वाला व्यक्ति किस्तों में उधार अदा कर रहा है तो जब तक उसका उधार पूरा ना चुकता हो जाए उसे cheque नहीं लौटाएं। और जब भी किसी व्यक्ति को cheque लौटाएं उससे cheque प्राप्त करने की रिसीविंग ज़रूर से प्राप्त कर लें। cheque को cheque में भरी तारीख से 90 दिन के अंदर अंदर भुगतान के लिए बैंक में प्रस्तुत कर दें, वरना cheque जो है वो बेकार हो जाएगा। आप किसी भी cheque को मैक्सिमम कितनी बार भी प्रस्तुत कर सकते हैं, लेकिन ये एक जनरल अगर अपन देखें तो तीन बार होता है। और जबकि एक बात मैं बता दूं कि cheque बाउंसिंग के मुकदमे के लिए या एक सौ अड़तीस एन आई एक्ट के अंदर कवर करने के लिए एक बार बाउंस करवाना ही सफिशिएंट है। उसी के आधार के ऊपर आप अपना मुकदमा प्रस्तुत कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आप वीडियो में बताई गई सावधानियों के अनुसार cheque लेते हैं तो आपका पैसा सिक्योर है और कोर्ट के माध्यम से वसूल होने की पूरी गारंटी है। आप cheque के माध्यम से आसानी से विद इंटरेस्ट अपना उधार वसूल सकते हैं। तो दोस्तों, अगर इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें और जनहित में इस वीडियो को शेयर भी करते हैं। मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में फिर किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।